जब जीरो दिया मेरे भारत ने, दुनिया को तब गिनती आई। तारों की भाषा भारत ने दुनिया को पहले सिखलाई। हेलो, कैसे हैं सब लोग? मैं अवतार राणा आपका स्वागत करता हूं Hans Vahini क्लासेज में। और आज का मेरा जो टॉपिक है वो है शून्य से अनंत तक। मतलब हम बात कर रहे हैं आज गणित की, ठीक है। और गणित में हम देखेंगे कि भारत का योगदान क्या है, और ये विशेषकर उन बच्चों के लिए है, ठीक है, जो गणित को मतलब पढ़ने से डर डरते हैं, तो उनको हमारा गौरवशाली इतिहास ज़रा जानना चाहिए कि भाई हम लोग गणित में कितने आगे हुआ करते थे। चलिए भाई शुरू करते हैं। तो बात है, देखिए मैंने यहाँ पे लिख रखा है गणित क्या है। तो गणित के बिना आपका काम कहीं नहीं चल सकता है, ठीक है। आप चाहे विज्ञान हो चाहे आप कला हो, आपको गणित से पाला ही पढ़ना ही पढ़ना है। डे यूज में आपको गणित का प्रयोग होना ही होना है जी, ठीक। आप चाहे पढ़ो या मत पढ़ो, गणित आपकी लाइफ में शामिल है। जैसे अगर आप कोई म्यूजिक जानते हो, ठीक है, या मैं कहूँ आप जैसे हम कहें कि जो हमारे सुर हैं वो कितने होते हैं, सात होते हैं। सात सुरों में अगर जरा सा इधर उधर करोगे आप तो आपके सुर बिगड़ जाएंगे, ठीक है। मतलब वो सुर क्या बन जाएगा आपका, शोर में बदल जाएगा, ठीक है। मतलब संगीत में या हम कहें चित्रकारी में या हम कहें स्थापत्य कला में, मतलब आर्ट में या आपकी कला में गणित का प्रयोग बखूबी होता है, ठीक है। और ये बात हमसे, मतलब हमसे क्या, बिफोर क्राइस्ट, मतलब ईसा मसीह के जन्म से पहले ही लोग जान चुके थे, या हम कहें बहुत पुराने समय से ये बातें जानी जा चुकी हैं, ठीक है। चलिए देखिए, अब वैसे मैंने क्या लिख रखा है कि भाई कौवा, कौवा से लेकर चिंपांजी तक भी पाँच से लेकर सात तक गिनती गिन सकता है, और हम लोग तो फिर भी इंसान हैं, इसका मतलब हमें गणित आनी चाहिए, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ जाते हैं और बात करते हैं कि अगर हम बात करें कि जो अंकों को पहली बार लिखना किसने शुरू किया, तो बेबीलोनिया वालों ने शुरू किया। किसने किया भाई? बेबीलोनिया वालों ने, ठीक है। और बेबीलोनिया कौन सा है? बेबीलोनिया वो है जो आज का इराक है। इराक जो भाई आजकल नस्त नाबूद हो चुका है, या हम कहें भाई काफ़ी बर्बाद हो चुका है। तो अंकों को लिखना बेबीलोनिया में शुरू हुआ, ठीक है। वो पहले काहे में लिखा करते थे? मिट्टी में लिखा करते थे और भोजपत्रों में लिखा करते थे, ठीक है। अब हम बात करें कि गणित की संरचना या गणित के द्वारा बनाई हुई संरचना हमें सबसे पहले कहाँ देखने को मिलती है इतिहास में, तो हम बात करते हैं मिस्र में। तो ऐसा माना जाता है कि मिस्र के जो पिरामिड हैं वो क्या है, पाँच हज़ार साल पहले बिफोर क्राइस्ट, मतलब ईसा पूर्व बनाए गए थे, और वहाँ पर ज्यामिति का बखूबी प्रयोग किया है। बखूबी का मतलब है बहुत बढ़िया से प्रयोग किया गया है। इससे पता, वहाँ की संरचना से हमें पता चलता है कि भाई वो लोग बहुत बढ़िया ज्यामिति जानते थे, क्योंकि उन्होंने कोणों का, एंगल का बहुत ही बढ़िया प्रयोग किया है, ठीक है। अब हम कहें जैसे पाइथागोरस है, ठीक है, तो पाइथागोरस ने हमें बता रखा है कि भाई समकोण त्रिभुज कैसे बनता है। तो हम बात करें कि मिस्र में, तो मिस्र में क्या होता था, रस्सी का प्रयोग हुआ करता था, रस्सी का नापने के लिए रस्सी का। और रस्सी में क्या लगी होती थी, बराबर दूरी पर गांठें लगी रहती थी। तो वो लोग समकोण त्रिभुज को कैसे हिसाब किताब लगाते थे, ठीक है, कि वो इस तरह से मापते थे रस्सी में कि तीन गांठ बराबर पहली भुजा, आप किसी भी भुजा को मान सकते हो, दो चार गांठ बराबर दूसरी भुजा और पांच गांठ बराबर आपकी तीसरी भुजा। यही हमारा समकोण त्रिभुज होता है भाई। इसके मान हम अगर कहें तीन कहें, इसके बाद अगर हम चार कहें तो ये क्या होता है, पाँच होता है। तो हम कह रहे हैं कि तीन गांठ बराबर आपकी पहली भुजा, दो गांठ बराबर आपकी सॉरी चार गांठ बराबर दूसरी भुजा और पांच गांठ बराबर हमारी तीसरी भुजा। ये भाई बेबी मतलब मिस्र वाले क्या करते थे, इसका प्रयोग करके समकोण त्रिभुज या हम कहें समकोण एंगल को बखूबी क्या करते थे, निकालते थे। चलिए आगे बात करें कि हम अगर मिस्र से आगे बढ़ जाएं तो दूसरी हमें संरचना जिसमें मैथमेटिक्स का प्रयोग हुआ है वो हमें दिखती है ग्रेट वॉल ऑफ चाइना में, ठीक है। ये भी लगभग 2500 साल पहले, ठीक है, बनी है, ठीक। और चीन के पास एक ज्ञान क्या था, वो लोग रस्सी का प्रयोग नहीं करते थे, वो लोग काहे का प्रयोग करते थे, बांस का प्रयोग करते थे, ठीक है। वो बांस से नापा करते थे, ठीक है। और उनकी एक उपलब्धि ये थी कि वो लोग इकाई दहाई जो हम लोग पढ़ते हैं ना बचपन में, ठीक है, प्लेस वैल्यू को वो लोग जानते थे। लेकिन अभी भी क्या है, दुनिया की मैथ्स है वो अधूरी थी, क्योंकि उसको पूरा करने वाला कौन था भाई, भारत था, ठीक है। लोग गणित जानते जरूर थे, ठीक है, लेकिन क्या करते थे वो हाथ से, हैं, हाथ से नाप लिया, बित्ता, हमारे यहाँ ब्लांद बोलते हैं, ये एक हाथ, ये बित्ता ऐसे करके ये नापा, ठीक है, ब्लांद, कदमों से, ठीक है, इन सब चीज़ों से नापा करते थे। एग्जैक्ट उनके पास कोई फिगर नहीं हुआ करती थी, ठीक है। तो दुनिया वालों जो नंबर है वो एक से लेकर नौ तक का प्रयोग करते थे। अब जो दुनिया की गणित है वो कौन बदलने वाला है, या हम कहें गणित की दुनिया कौन बदलने वाला है, वो है भारत। और कैसे है भारत कि उन्होंने नई चीज़ दी दुनिया को, और वो नई चीज़ क्या है भाई, उन्होंने दिया, देखो कैसे दिया, ठीक। अगर हम बात करें कि भाई भारत वालों जो है, ठीक है, अच्छा हमारी कितनी उंगलियां होती हैं, दस उंगलियां होती हैं, ठीक है। तो दस उंगलियां होती हैं, तो जो दसवां अंक है ना वो कौन है, जीरो है, ठीक है। यही विचार किसने दिया, भारत ने दिया, या हमने कहा ये क्या है, दसवां, जो दसवां अंक है वो कौन है, शून्य है। अच्छा मिस्र वाले क्या करा करते थे, मिस्र वाले जीरो की जगह या हम कहें शून्य की जगह खाली छोड़ दिया करते थे, ठीक है। और ये आविष्कार कहाँ पे हुआ है, भारत में हुआ है, ठीक है। अब ऐसा माना जाता है कि भाई ये एक स्वतः प्रक्रिया है, स्वतः का मतलब कि भारत वालों के दर्शन में ही शून्य है, हिंदू दर्शन में, ठीक है। हिंदू दर्शन में क्या है, शून्य है, क्योंकि भारत के लोग मानते हैं कि भाई हर चीज़ शून्य से शुरू होती है और आखिर में जाके शून्य में ही क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है। मतलब आप कुछ ये है ना कहते कि आप क्या लेके आए थे, क्या लेके जाओगे, खाली हाथ आए थे, कुछ लेके नहीं आए थे भाई, और कुछ लेके नहीं जाओगे, मतलब सब कुछ शून्य में मिल जाना है, ठीक है। इसलिए ये स्वाभाविक खोज है भारत की कि उन्होंने क्या दिया, जीरो का या शून्य का आविष्कार किया। यही बात मैंने अपने गाने से शुरू करी थी जो भाई काफ़ी बेसुरा था शायद, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं <clears throat> कि भाई ठीक है, शून्य का तो आविष्कार हो चुका, अब भाई उसका प्रयोग लोगों ने शुरू किया और यही भी यह भी भारत की देन है जो दुनिया भर के स्कूलों में या भारत के स्कूलों में पढ़ाया जाता है। जैसे हम कहें कि अगर एक में आप शून्य जोड़ते हो तो क्या है, तो एक आएगा। एक में से आप अगर शून्य घटाते हो तो एक आएगा। और अगर शून्य को आप किसी भी संख्या से गुणा करते हो तो आपका क्या आएगा, तो भी आप, तो आपका शून्य आएगा, ठीक। अच्छा, इसी बात को भाई भास्कराचार्य ने जी ने, ये सब हमारे गणितज्ञ हैं, ठीक है। भास्करा ये भारत की देन है, देखिए आप, ठीक है, कि बारहवीं सदी ने भास्कराचार्य ने यह बताया कि किसी संख्या को अगर आप शून्य से भाग करोगे तो आपको क्या मिलेगा, अनंत मिलेगा। और अनंत भी क्या है, ये भी भारत के दर्शन में है कि भाई हम क्या बोलते हैं कि अनंत का मतलब ऐसी चीज़ जिसका कोई अंत ना हो, अनंत, ठीक है। और ये हमारे दर्शन में दिखता है, हिंदू दर्शन में, कि भाई चीज़ें क्या है, जैसे अगर हम कहें कि ज्ञान क्या है, अनंत है, या हम कहें भगवान क्या है, तो आपको खोजना क्या है, वो अनंत आपको डूबना पड़ेगा उसमें। मैं ज़्यादा भाई दर्शन वगैरह नहीं जानता हूँ, तो जितना नॉलेज है दर्शन के बारे में उतना बोल दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं कि अब देखिए भारत क्या क्या दे रहा है आपको, ठीक है, मतलब दुनिया को क्या दे रहा है, ठीक है, शून्य दिया, ठीक है, शून्य का प्रयोग दिए। अब नेगेटिव नंबर जिनको हम कहते हैं ऋणात्मक संख्या, तो इस मामले में भारत ने ही ये बताया दुनिया को कि भाई माइनस संख्या भी होती है, ठीक है। अब माइनस का मतलब क्या है, ये भी भाई भारत में है ऋण, भारत में ऋण का मतलब होता है कर्ज। तो अगर आप किसी के कर्जे में डूबे हो, इसका मतलब आप क्या हो, आप माइनस में हो, ठीक है, आप प्लस में नहीं हो। तो यही भारत ने सिखाया। सपोज कि भाई चार को मैं पाँच में से घटाऊं, ठीक है, तो हमारे पास क्या बचेगा, माइनस का वन। और यही ज्ञान किसने दिया है, भारत ने दिया है, ठीक। अब अब बात करें त्रिकोणमिति की, तो भाई त्रिकोणमिति की भी खोज कहाँ मानी जाएगी, भारत में मानी जाएगी, ठीक है। जब चांद आधा होता है, ठीक है, उस समय क्या होता है, ठीक है, तो उस समय क्या होता है, हमारे जो मतलब हमारे जो गणितज्ञों ने बताया <clears throat> कि जब चांद आधा होता है तो वो सूर्य के सीध में होता है और एक ऐसा एंगल बनता है जो कौन सा एंगल होता है, वो परफेक्ट आपका राइट एंगल बनता है, मतलब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी, ठीक है, परफेक्ट राइट एंगल। और सूर्य और पृथ्वी की उस समय जो एंगल होता है, धरती और सूरज का जो एंगल बनता है वो एक डिग्री का सातवां हिस्सा बनता है।
और इसकी वैल्यू कितनी मानी जाती है? एक अनुपात चार सौ। तो भारत वालों ने यह भी बताया कि भाई चंद्रमा की दूरी जितनी भारत से है ना, वो सॉरी, चंद्रमा की दूरी जितनी पृथ्वी से है, उतनी दूरी सूरज की पृथ्वी से क्या है? चार सौ गुना है। मतलब ये डिस्टेंस इस डिस्टेंस से चार सौ गुना है। <clears throat> एक अनुपात चार सौ। ये किसने बताया? भारत वालों ने बताया। वही तो मैं बोल रहा था गाने में शुरू में कि तारों की भाषा भारत ने दुनिया को सिखलाई, ठीक है। तो ये सब ज्ञान कौन दे रहा है? ये सब भारत ज्ञान दे रहा है। और हमें गणित से डरने की जरूरत है क्योंकि हमारे खून में मैथ्स है, ठीक है। अब हम बात करें माधवाचार्य जी आएंगे, ठीक है। उन्होंने कहा कहा कि किसी संख्या के अनंत टुकड़े किए जा सकते हैं, ठीक है। तो और उन्होंने यह भी बताया कि जीरो और एक के बीच अनंत टुकड़े होते हैं, मतलब बहुत सारी अनंत संख्याएं होती हैं, ठीक है। और उन्होंने ये बताया कि भाई पाई, ठीक है, पाई की एग्जैक्ट वैल्यू बताई उन्होंने कि पाई होता क्या है। तो पाई होता है वृत्त का व्यास और उसके परिधि का अनुपात, मतलब व्यास अनुपात परिधि। लेकिन उससे पहले आर्यभट्ट ने पाई का मान क्या बताया था? छठी सदी में, ये भाई बताया पंद्रहवीं सदी में, ठीक है। और आर्यभट्ट ने क्या बताया था? आपका पाई का मान three point one four one six, और उन्होंने इसी के सहारे धरती की परिधि बताई थी चौबीस हज़ार आठ सौ पैंतीस मील, ठीक है, जो लगभग लगभग सही थी, ठीक है, लगभग लगभग सही मतलब एग्जैक्ट सही नहीं थी लेकिन काफ़ी हद तक सही थी। लेकिन ये बताती है कि भारत के लोग गणित में कितना अग्रणी थे, ठीक है। और अगर हम बात करें कि भाई बीज गणित की, तो बीज गणित का इंग्लिश में क्या होता है, हम अलजेब्रा बोलते हैं। जो अलजेब्रा कहाँ से है? अलजबरा, ये कौन सी भाषा है? अरबों की भाषा है। तो भाई ये वीडियो बनाने का मेरा मोटिव केवल इतना है कि आप अपने गौरवशाली इतिहास को जानो और गणित को पढ़ना स्टार्ट करो कि भाई हम लोगों के खून में गणित है, ठीक है। हम लोग पैदाइशी क्या हैं, खानदानी गणित जानने वाले हैं, ठीक है। तो बिल्कुल हौसला बुलंद रखिए और जो लोग गणित नहीं जानते हैं वो अपने इतिहास को जानो, ठीक है, कि हम लोगों ने दुनिया को क्या-क्या दिया है और हम लोग दुनिया को और क्या-क्या दे सकते हैं। और कुछ नहीं दे सकते कम से कम नौकरी तो लग सकते हैं। चलिए मैं अपनी बातों को यहीं पे ख़त्म कर रहा हूँ, ठीक है। चलिएगा भाई, चैनल को लाइक वाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।